हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कक्षा दसवीं का physics chapter 2, जिसका नाम क्या है, प्रकाश का अपवर्तन का हम लोग laghu uttariya prashan Part- 2 video देखने वाले हैं। हम लोग पार्ट 1 देख चुके हैं, पार्ट 1 देख चुके एक, एक से एक क्वेश्चन से लेके 10 क्वेश्चन तक हम लोग पार्ट 1 वीडियो में हम लोग देख चुके हैं। अगर वो वीडियो अभी अब तक अगर आप लोग नहीं देखें तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जो आप वहां से जाके देख सकते हैं। नहीं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोग को देखिए, यहाँ पे आई बटन पे यहाँ पे देखिए इस साइड में देखिए आपको दिखा होगा, तो वहाँ पे आप क्लिक करके वहाँ से भी आप वीडियो को देख सकते हैं, या तो लास्ट में एंड स्क्रीन में हम डाल देंगे, वहाँ से भी आप उसको जाके देख सकते हैं laghu uttariya prashan को। तो ये था पार्ट 1 और ये अभी जो बन रहा है ये है पार्ट 2। तो आप लोग इसको पार्ट 1 को अगर अभी तक नहीं देखें तो इसको ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो को। तो 11 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि आपको एक उत्तल लेंस, एक अवतल लेंस तथा एक कांच की वृत्ताकार पट्टी दी गई है, उनकी सतहों को बिना छुए आप उनमें अंतर कैसे बताएंगे? यानी हम कैसे बता सकते हैं कि कौन उत्तल लेंस है, कौन अवतल लेंस है, कौन कांच की वृत्ताकार पट्टी है। तो देखिए किस तरह से बताएंगे। देखिए इसका उत्तर देखिए हो जाएगा कि तीनों नमूनों को बारी बारी से छपाई के अक्षर पर रखा जाता है। जिस नमूने से होकर छपाई के अक्षर सीधा और आवर्धित दिखाई पड़े वह उत्तल लेंस है। यानी कि हम इस तरह से देखिए जो लिखा हुआ है इसको हम देखेंगे, ठीक ना, देखेंगे लेंस से, तो जहाँ पे हमको सीधा और आवर्धित यानी सीधा दिखाई दे और थोड़ा सा उल्टा बड़ा दिखाई दे, मतलब सीधा दिखाई दे और आवर्धित मतलब होता है बड़ा, यानी कि सीधा और बड़ा दिखाई दे तो हम समझ जाएंगे कि उत्तल लेंस है। जिस नमूने से होकर, जिस नमूने से देखिए दूसरा, जिस नमूने से होकर छपाई के अक्षर सीधा और छोटा दिखाई पड़े वह अवतल लेंस होगा। यानी कि जिससे का हो कि सीधा दिखाई दे और कैसा दिखाई दे, छोटा दिखाई दे, तब वो समझेंगे कि अवतल लेंस है। और जिस नमूने से छपाई का अक्षर सीधा और हूबहू दिखाई पड़े वह समझेंगे कि कांच की वृत्ताकार पट्टी, यानी कि जैसा है उसी तरह टाइप का अगर दिखाई दे तो समझ जाएंगे कि कांच का आ, मतलब पट्टी है। और अगर देखेंगे कि छोटा दिखाई दे रहा तो अवतल लेंस है और बड़ा दिखाई दे रहा तो उत्तल लेंस है। ठीक है, यहाँ से आप लोग याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पे है कि इस प्रकार बिना स्पर्श किए उत्तल लेंस, अवतल लेंस और कांच की वृत्ताकार पट्टिके की पहचान की जा सकती है। देखिए एकदम एकदम सटीक उत्तर था, आप लोग इसको कॉपी में नोट करते जाइएगा वीडियो को रोक रोक के। ठीक है, चलिए अब 12 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 12 नंबर क्वेश्चन है कि किसी उत्तल लेंस द्वारा जब सूर्य की किरणों को किसी कागज पर फोकसित करते हैं तो वह जल उठता है, कारण स्पष्ट करें क्यों उठ जल उठता है। तो इसका देखिए कारण है, इसका उत्तर देखिए हो जाएगा कि सूर्य से प्रकाश के साथ साथ ऊष्मीय ऊर्जा भी आते हैं। सूर्य जो है, सूर्य से देखते हैं हम लाइट तो ये करता है, उसके साथ साथ ऊष्मीय ऊर्जा यानी हीट भी आता है। जब उत्तल लेंस द्वारा हम सूर्य से आती किरणों को कागज पर फोकसित करते हैं तो प्रकाश के ऊष्मा भी, आ, भी कागज के छोटे से हिस्से पर फोकसित होती है। जो ऊष्मा है वो भी क्या होता है, कागज के छोटे से हिस्से पे क्या होता है, फोकसित होता है, जिससे कागज का हुआ हिस्सा जल उठता है। जैसे हम लोग स्टोन बॉक्स देखते हैं ना कक्षा दसवीं ये समय पढ़ने के लिए जो औजार बॉक्स जिसको बोलते हैं स्टोन बॉक्स, उसमें एक लेंस प्रकार के रहता था इस टाइप का, इस टाइप का देखिए। तो जब फोकस करते थे तो जल उठता था, वही उससे भी होता है, उत्तल लेंस के द्वारा भी होता है, जो प्रकाश है एक जगह फोकसकृत होता है। चलिए अब तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए कि उत्तल लेंस को आँख के सामने रखकर सूर्य को देखना क्यों मना। देखिए अगर उत्तल लेंस को आँख के सामने अगर रख के अति देखेंगे तो जो फोकस है एक जगह एकत्रित होगा, जो प्रकाश का जो फोकस एक जगह एकत्रित होगा, और जब एक जगह एकत्रित होकर अगर हमारी आंखों पर पड़ेगा तो रेटिना ही हमारा खराब हो जाएगा। देखिए इसका उत्तर है कि उत्तल लेंस को आँख के सामने रखकर सूर्य को देखने पर सूर्य से आते उष्मा आँख के रेटिना पर फोकसित होकर उसको अत्यधिक क्षति पहुँचा सकती है, जिससे आँख खराब भी होने की संभावना है। तो ऐसा करने की कोशिश नहीं कीजिएगा आप लोग, नहीं तो फिर अंधा हो जाइएगा। चलिए अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है कि यदि किसी सॉरी यदि किसी उत्तल लेंस पर आपतित किरण लेंस के अक्ष के समांतर के पश्चात किस प्रकार मुड़ेगी, किरण आरेख द्वारा इसे स्पष्ट कीजिए। तो देखिए किस किसके द्वारा मुड़ेगी, किससे मुड़े, ये देखिए हो गया उत्तल लेंस, ये हो गया इस तरह से। अब ये इधर से प्रकाश गया तो ये इधर कहाँ पे मुड़ी, फोकस पे। ये हो गया देखिए जो लाइन जा रही है इसको बोलते हैं मुख्य अक्ष, और ये प्रकाश इधर आया, ये ए फोकस पे कटा तो इसको बोल दिया हम लोग फोकस। तो ये वाला हो गया इसका फिगर, ठीक ना। तो फोकस ये देखिए क्या हो जाएगी, गुजरेगी। तो यहाँ पे देखिए आप लोग लिख लीजिएगा कि उत्तल लेंस पर आपतित किरण लेंस के अक्ष के समांतर अपवर्तन के बाद फोकस पर मुड़ेगी। चलिए अब पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कि जब वस्तु उत्तल लेंस के एफ और टू एफ के बीच स्थित हो तो प्रतिबिंब बनने को किरण आरेख द्वारा दर्शाए। तो किरण आरेख द्वारा क्या करना, दर्शाना। देखिए ये हो जाएगा इसका उत्तर। देखिए ये एफ, ये एफ हो गया और ये हो गया टू एफ, ये वन वन दिया हुआ इसका नाम है, यानी इधर भी है फोकस है, इसलिए इसको टू नाम दे दिए हैं और इसको वन दे दिए। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया क्या, इधर हो गया देखिए एफ हो गया और ये हो गया टू एफ, यानी इसके बीच में प्रतिबिंब रखा जाता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन फिर से देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि जब वस्तु उत्तल लेंस के एफ और टू एफ के बीच स्थित हो तो प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा। तो देखिए जब प्रकाश, जब प्रतिबिंब, प्रतिबिंब देखिए ये है, ठीक ना, जब वस्तु का प्रतिबिंब देखिए यहाँ पे वस्तु ये है तो टू एफ और एफ के बीच में रखा जाता है तो प्रतिबिंब देखिए कहाँ बनता है, टू एफ के बाद बनता है, टू एफ के बाद बनता है। देखिए उधर बन रहा है ना प्रतिबिंब, देखिए ये जो है ये ए डैश बी डैश क्या है, प्रतिबिंब है, और ये ए और बी वस्तु है, ठीक ना। तो इस तरह से प्रतिबिंब बनता है, ठीक। तो इसको क्या करिएगा आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा। चलिए अब सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस के अंतर को स्पष्ट करें, यानी कि दोनों में अंतर बताना क्या है। यह उत्तल लेंस और यह है अवतल लेंस। पहला इसका देखिए कि इसका फोकस वास्तविक होता है, इसका फोकस काल्पनिक होता है, ठीक है। दूसरा में है उत्तल लेंस दोनों किनारों की अपेक्षा बीच में जो होता है मोटा होता है, बीच में कैसा होता है, मोटा होता है, साइड साइड में पतला रहता है। और अवतल लेंस में क्या होता है कि बीच में पतला रहता है और साइड साइड मोटा रहता है। इसका तीसरा देखिए है कि यह प्रकाश को अभिसरित करता है और यह प्रकाश को अपसरित करता है, ठीक है।
चलिए अब सत्रह नंबर देखते हैं। सत्रह नंबर क्या है कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस और अवतल लेंस को अपसारी लेंस क्यों कहते हैं? तो क्यों कहते हैं? देखिए इसका उत्तर देखिए है कि यानी उत्तल लेंस पर जब प्रकाश की समांतर किरणें आपतित होती है तो लेंस से अपवर्तन के बाद ये समांतर किरणें एक बिंदु पर मिलती है। एक बिंदु पे क्या होता है? यहाँ पे मिलाती है, लिख गया नहीं, मिलती है लिखना है। इससे स्पष्ट होता है कि उत्तल लेंस समांतर किरणों को अभिसरित करता है। इस गुण के कारण इस अभिसारी लेंस को मतलब इस, इसे अभिसारी लेंस कहते हैं। क्या होता है कि समांतर जो किरण आता है उसको क्या करता है, एक बिंदु पर मिलाता है। जैसे देखिए प्रकाश जो है इस तरह से देखिए आ रहा है, इस तरह से देखिए प्रकाश जो है जा रहा है इस तरह से। अब इसको क्या करता है कि आगे जाके एक बिंदु पे इसको क्या करता है, इकट्ठा करता है, एक बिंदु पर जाके एकत्रित हो जाता है, इसलिए इसको अभिसरित करते हैं। और अवतल लेंस में क्या होता है कि जब प्रकाश की किरणें किसी अवतल लेंस पर पड़ती है तो लेंस से अपवर्तन के बाद ये समांतर किरणें आपस में फैलती जाती है। अवतल लेंस प्रकाश की समांतर किरणों को अपसारित कर देता है, इस गुण के कारण अवतल लेंस को अपसारित। इसका देखिए जो है प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल शॉर्ट वीडियो में डाला गया। इसका प्रैक्टिकल हम उत्तल लेंस और अवतल लेंस का प्रैक्टिकल डाले हैं शॉर्ट वीडियो में कि किस तरह से आपस में क्या होता है, मुड़ जाता है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब अवतल लेंस, जब समांतर किरणें जो होता है अवतल लेंस जब पार होने लगती है तो क्या होता है वो आपस में फैलते चले जाते हैं। जैसे अवतल लेंस देखिए कैसा होता है, अवतल लेंस देखिए इस तरह से होता है, यानी कि साइड साइड में चौड़ा रहता है और बीच में पतला रहता है। जब ये देखिए पार होता है इस तरह से, इस तरह से जब ये पार होता है ना तो ये क्या होता है कि फैलते चला जाता है, यानी कि इधर गया, इधर गया, इधर गया और ये इधर, इस तरह से क्या होता है फैलते चल जाता है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, अपसारी लेंस कहते हैं, ठीक ना। अठारह नंबर क्या है कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी है। यदि एक वस्तु को लेंस से टू एफ से कुछ अधिक दूरी पर जैसे जैसे लेंस के फोकस तक लाया जाता है तो उस वस्तु के प्रतिबिंब का आकार किस प्रकार परिवर्तन होगा। पहले क्वेश्चन समझिए क्या कर रहा है। क्वेश्चन देखिए कर रहा है कि फोकस यानी कि मान के चलिए ये है, देखिए उत्तल लेंस ये है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मान के चलिए फोकस है, यहाँ पे क्या है फोकस है, ये बिंदु पे क्या है यहाँ पे फोकस है। देखिए थोड़ा सा यहाँ पे दूसरा कलर यूज कर लेते हैं ताकि आप लोग को अच्छा से दिखाई दे। जैसे मान के चलिए देखिए यहाँ पे ले लिए हम ये, अब यहाँ पे मान के चलिए फोकस है, ठीक ना, यहाँ पे क्या है फोकस है। अब बोल रहा है कि वस्तु को लेंस से टू एफ से कुछ अधिक दूरी पे, यानी कि टू एफ यहाँ पे है, ठीक ना, टू एफ से कुछ अधिक दूरी से जैसे जैसे लेंस के फोकस तक लाया जाता है, यानी कि इधर से जो है फोकस तक लाया जाता है, तो मान के चलिए कि यहाँ पर लाया गया, कहाँ पर तक लाया गया, मान के चलिए वस्तु को यहाँ तक लेके चल आया गया, तो उस वस्तु के प्रतिबिंब का आकार किस प्रकार परिवर्तन होगा। यानी देखिए क्या होगा कि अगर वस्तु यहाँ पे है, ठीक ना, वस्तु यहाँ पे है तो वस्तु का प्रतिबिंब बढ़ेगा, वस्तु का प्रतिबिंब बढ़ेगा, वस्तु यहाँ पे है तो और बड़ा होगा, वस्तु यहाँ पे है तो और बड़ा होगा, यानी कि जैसे जैसे हम फोकस के नज़दीक आते रहेंगे, ठीक ना, वैसे वैसे क्या होगा, प्रतिबिंब का जो है, ठीक ना, आकार क्या होता है, बढ़ते जाएगा। अच्छा हम मान के चलिए यहाँ पे रख रहे हैं तो यहाँ पे रख रहे हैं तो छोटा हो जाएगा, यहाँ पे रखेंगे तो क्या हो जाएगा, छोटा प्रतिबिंब बनेगा। यानी जितना दूर जाएंगे फोकस से उतना छोटा बनेगा और जितना फोकस के नज़दीक आएंगे उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनेगा। तो देखिए यहाँ पे उत्तर देखिए इसका हो जाएगा कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी है, यदि एक वस्तु को लेंस से टू एफ से कुछ अधिक दूरी जैसे जैसे लेंस के फोकस तक लाया जाए तो उस वस्तु के प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार से क्या होता है, बड़ा होता जाएगा। जैसे जैसे फोकस के हम नज़दीक लाते जाएंगे क्या होगा, बड़ा होता जाएगा, और फोकस से दूर लेते जाएंगे तो घटते जाएगा। चलिए अब उन्नीस नंबर देखते हैं, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, इसका एस आई मात्रक लिखे। तो लेंस की क्षमता क्या होता है, तो देखिए इसका उत्तर देखिए हो जाएगा कि किसी लेंस के फोकस दूरी के व्युत्क्रम को उस लेंस की क्षमता कही जाती है, ठीक ना। व्युत्क्रम यानी कि वन बाई एफ, फोकस दूरी यानी कि फोकस दूरी एफ होता है ना, तो व्युत्क्रम मतलब होता है उल्टा, यानी वन बाई एफ। तो इसी को क्या कहते हैं, वन बाई एफ को क्या कहते हैं, क्षमता कहते हैं। क्षमता को पी से दिखाते हैं, यानी पी बराबर हो गया वन बाई एफ, ठीक ना, पी बराबर हो गया वन बाई एफ। इसे पी अक्षर से सूचित किया जाता है। लेंस की क्षमता क्या होता है, तो वन बाई एफ होता है, यानी कि पी बराबर हो गया वन बाई एफ। इसका मात्रक प्रति मीटर होता है, इसका जो मात्रक होता है क्या होता है, मीटर में होता है। इसका मात्रक कैसा होता है, मीटर में, याद रखिएगा। अभी एक क्वेश्चन आएगा, न्यूमेरिकल आएगा, वहाँ पे ये देखिए मीटर जो है यूज में आएगा। इसका जो मतलब इसे जिसे डायोप्टर भी कहा जाता है, डायोप्टर भी इसे क्या कहा जाता है, इसे डायोप्टर भी कहते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया, यही क्वेश्चन में देखिए यूज होगा मीटर वाला। इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि एक उत्तल लेंस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब लेंस को 40 सेंटीमीटर पर बनाता है, ठीक ना। यदि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर हो तो वस्तु लेंस से कितनी दूरी पर है और लेंस की क्षमता क्या होगी। पहले फिर से एक बार क्वेश्चन समझिए, क्या बोल रहा है कि एक उत्तल लेंस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब लेंस से 40 सेंटीमीटर पर बनाता है, यानी कि एक उत्तल लेंस है, इससे जो है वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब कितने अति पे बनाता है, तो चालीस, चालीस सेंटीमीटर पर बनाता है। मान चलिए इधर जो है 40 सेंटीमीटर पे ये बनाया इधर प्रतिबिंब, ठीक ना। यदि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर है, यानी कि प्रतिबिंब का जितना आकार है उतना वस्तु का भी आकार, मान चलिए वस्तु जो है देखिए इधर, मान चलिए कि वस्तु जो है इतना बड़ा है, ठीक ना, तो प्रतिबिंब भी कितना बड़ा है, उतना ही बड़ा है। तो वही बोल रहा है कि आकार दोनों का क्या है, बराबर है, तो वस्तु लेंस से कितनी दूरी पर है और लेंस की क्षमता क्या है, और लेंस की क्षमता भी पूछ रहा है और प्रतिबिंब की दूरी भी पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पे उत्तर देखिए इसका हो जाएगा, चूंकि वस्तु और प्रतिबिंब का आकार क्या है, बराबर है, इसलिए वस्तु लेंस की दुगनी फोकस दूरी पर है, अर्थात टू एफ, यानी कि टू एफ पर स्थित है। देखिए आप लोग पढ़े होंगे प्रतिबिंब वाला, देखिए यहाँ पे अगर उत्तल लेंस है, देखिए इस तरह से उत्तल लेंस है तो फोकस पे रखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोकस पे अगर प्रतिबिंब वस्तु है तो इसका प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, इसका प्रतिबिंब क्या बनेगा, इससे बड़ा बनेगा। अगर यहाँ पे है, मान के चलिए यहाँ पे टू एफ है और टू एफ पे अगर हम बना रहे हैं तो वस्तु का जो प्रतिबिंब है ये दोनों क्या होगा, ये वाला और ये वाला दोनों क्या होगा, बराबर, ये वाला दोनों आपस में बराबर होगा, प्रति ये वस्तु का प्रतिबिंब और यहाँ पे ये प्रतिबिंब दोनों क्या होगा, बराबर होगा। तो वही बोल रहा है कि क्या यहाँ पे होगा, यानी कि टू एफ बराबर कितना हो जाएगा, चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा। टू एफ बराबर कितना हो जाएगा, चालीस सेंटीमीटर। तो हमको एफ बराबर निकालना है, जब टू एफ बराबर चालीस सेंटीमीटर हो गया, ठीक है ना, चालीस सेंटीमीटर, तो ई एफ से सॉरी टू से चालीस तो कट जाएगा, तो एफ बराबर कितना आ गया, बीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर आ गया। तो यहाँ से देखिए लिख दिए एफ बराबर बीस सेंटीमीटर। अब देखिए ये तो हम दूरी निकाल दिए, कितना आ गया, बीस सेंटीमीटर दूरी आ गया, दूरी कितना आ गया, बीस सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। अब हमको क्षमता निकालना था, क्षमता भी बोल रहा था ना, तो क्षमता होता है पी बराबर one by F, one by F, तो वन हो गया और एफ कितना है, तो एफ आया बीस, एफ कितना आया बीस, तो ये है सेंटीमीटर में, ये क्या है सेंटीमीटर। लेकिन हम लोग क्षमता पढ़े हैं मीटर में, हम लोग क्षमता किसमें पढ़े हैं, मीटर में। देखिए यहाँ पे हम बताए थे ना थोड़ा देर पहले कि मीटर में इसका मात्रक जो होता है कैसा होता है, मीटर में, तो इसको मीटर में निकालना पड़ेगा हमको, कैसा निकालना पड़ेगा, मीटर में। देखिए यहाँ पे वन बाई बीस जो आया इस सेंटीमीटर में है कि नहीं, इसको मीटर में चेंज करेंगे तो बट्टा में सौ से भाग देंगे तब ये क्या हो जाएगा, ये मीटर में हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा मीटर में, ये मीटर जाएगा, मीटर में हो गया। अब सॉरी पूरा मीटर गया, ये वन बाई हो गया बीस बट्टे में हो जाएगा सौ। अब ये सौ जो है ऊपर में जाएगा तो हो जाएगा सौ बटे में हो जाएगा बीस मीटर में ये हो गया। अभी बीस से तो कट जाएगा सौ, कितना मरतबे कटेगा, पाँच मरतबे, यानी कि पाँच मीटर हो गया, जिसको हम लोग डाई ऑप्टर भी बोल सकते हैं। क्या हम बोल सकते हैं, डाई ऑप्टर भी, यानी पाँच डी, डी मतलब डाई ऑप्टर। तो ये हो गया इसका लेंस की क्षमता हो गया, ठीक है, ये भी निकाल लिया। अब चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, कई लेंसों को एक दूसरे के संपर्क में रख कर बनाए गए लेंस निकायों का उपयोग सामान्यतः कहाँ किया जाता है। यानी कि कई लेंस को एक जगह सटा के, चिपका के, संपर्क में रख के जो हम लोग उसका बनाते हैं उपयोग हम लोग उसका कहाँ पे करते हैं, तो कहाँ पे करते हैं, इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि ऐसे लेंस निकायों का उपयोग सामान्यतः कैमरों के लेंस तथा सूक्ष्मदर्शियों एवं दूरदर्शकों के अभिदर्शकों के डिजाइन में किया जाता है। ये था इसका उत्तर। तो आशा करते हैं आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, क्योंकि मेहनत लगता है क्वेश्चन रेडी करने में। एक एक करके देखिए ये सभी टाइप करते हैं, एक एक करके उ प यो ग एक एक करके टाइप करना पड़ता है, तो मेहनत तो लगता है। मेहनत जब लगता है तो वीडियो भी अच्छा बन पाता है। देखिए इस तरह से देखिए आपको एकदम क्लीन मिल जाता है, हम जूम भी करेंगे तो ये फटेगा नहीं, आपको पूरा मतलब अच्छा क्वालिटी जब मिल रहा है और कंटेंट भी अच्छा मिल रहा है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते? अरे चैनल को हम आपके लिए मेहनत करें तो आपको भी तो फ़र्ज बनता है ना कि ना आप भी मेरे लिए थोड़ा सपोर्ट दिखाइए। तो आपको मेहनत करना थोड़ा ना, मेरे जैसा थोड़ा ना कि क्वेश्चन रात भर टाइप करना है, दिन भर टाइप करना, नहीं।
आप वीडियो देखें, बस वीडियो को लाइक कर दें, एक सेकेंड भी नहीं लगेगा और एक सेकेंड भी नहीं लगेगा, फिर चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। हाँ, 10 से 15 सेकेंड लग सकता है या एक मिनट भी लग सकता है कमेंट करने में, तो एक मिनट तो हमारे लिए ज़रूर ही निकाल सकते हैं। तो एक मिनट निकाल के आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा और आपको और किस चीज़ पे वीडियो चाहिए। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।